good afternoon students आज हम S.F.M. School की online class में आपका स्वागत है और आज हम class 6 की English class लगा रहे हैं जिसमें हम करेंगे आज punctuation mark के बारे में पढ़ेंगे punctuation mark क्या होते हैं? हिंदी में से बोलते हैं हम vira chin है जब कोई हम वाक्या लिखते हैं उस वाक्या को लिखने में कुछ हमें सावधनिया रखनी होते हैं कि जैसे वाक्या का पहला अक्षर सदेव क्या होता है कैपिटल होता है बड़ा होता है वाक्य वाक्य द् общ होति हो वाक्य में क्या पूछा जा रहा है तो हम günई लगाते हैं प्र olmuş चीन हैं लगाते है कोई ऐसी वाक्य और हमें जड़ा खुशी मिलती हैं तो उता है या बहुत ज़्यादा आश्रीय होता है सर्प्राइज होता है तो वह हम वह वाक्य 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 होते हैं उनके लिए हम लगा क्या लगाते हैं कि लाइन लगाते हैं वाक्या के बीच में कई हम कोमा लगाते हैं कई हम इंवर्डेट कोमा लगाते हैं कई हम अपया पोस्ट्रोफी लगाते हैं तो यह सबी जो चीने ह है उसके अर्थों को अच्छी तरह से समझ सके जो यह punctuation मार्क होते हैं वाक्य के अर्थों को अच्छी तरह से स्पॉस्ट करते हैं कि डेफिनेशन इस प्रकार से कि जो punctuation मार्क होते हैं मार्क किसी भी वाक्य कि अर्थ को स्पॉस्ट करते हैं वाक्य करते हैं फूल स्टॉप को मा इन्वर्टिड को मा यह जोते न उपपर लगाते अपने वह बेच में लो फंटेंस के शुरू में जब खतम होते बात बार जब शुरूरिये उससे पहले और जो खत्म हो रही है वहां पर हम क्या लगाते हैं को जिभा के बंत कहते हैं वो इसमें सोरी एपोस्टोफी पोस्टोफी उतना को मलगा कि फिर ऐसे लिखते हैं यह वाला और कोश्चन मार्क एसक्रेमेट्री मार्क एक्सेक्ट यह सभी क्या होते हैं अब हम इसके रूस पढ़ते हैं मतलब कि हम कहां पर हमें फूल उस्टोप का यूज़ करना है कहां पर हमने कॉमा का यूज़ करना है कहां पर इंवर्टेड कोमा का कहां और पोस्टोफी कोश्चन मार्कीन का यूज़ कहां कहां पर करते हैं ठीक है फूल स्टोप का यूज़ फूल स्टोप का यूज़ ठीक है फूल स्टोप का यूज़ पढ़ेंगे फूल स्टोप का यूज़ सभी इंपेराटिव इंपेराटिव और एसार्टिव एसार्टिव वाक्यों के अंत में हम फुल स्टोप लगाते हैं इंपेराटिव वाक्य इस तरह से क्यों होते हैं सबस्दारन वाक्यों में यह आते हैं और एसर्टिव भी सदारन वाक्य होते हैं ठीक है जिन स्कूल डेली जैसे सिंपल सी बात है कि मैं स्कूल रो जाता हूं यह जाती हूं तो हम रोज पूज जाते हैं एक सधारन सी बात है बात करी बात खत्म होगी तो हमने यहां पर क्या लगा दिया पूर्न विराम लगा दिया ठीक है फुल स्टोप का यूज अंपेराटिव और ए कि कोполож वा ऐसी होती है ठीक है इसका र्यूज किकर खते हैंया जो भी पार आट ओफ स्पीच के वाक्यों को कत्नों को वाक्यों को अलगला कि कि जब हम अलों संटेंस में हमने एक या दो या сложно बात बहु подभू है तो उन उन इसकारł करने के लिए हम क्या रोगिज करते हैं को मागे उस करते हैं मैं एक्जेंपल कर वाओंगे फिर उससे आपको समझ में आएगा कि इसका होता है कि पार्ट कि ओफ कि स्पीच के वाक्यों को अलग-अलग करने के लिए करने के लिए पार्ट ओफ पीच के वाक्यों को अलग-अलग करने के लिए ठीक ओमा की यूज़ करते हैं और यास और नो के बाद भी कौमा का प्रियोग करते हैं कि यास और नो के बाद भी कौमा का यूज़ किया जाता है इसके एक्सेंपल करते हैं अग्ज़ब्स अग्ज़ब्स एक्ज़ब्स करते हैं जैसे गीता बोट एक पैन पैन एक पैंसिल एक पैंसिल स्केल थर्ड हम करते हैं कोश्चन मारका वाक्य में जब कोई प्रशन पूछा जाए तो वहाँ हम कोश्चन मारका यूज करते हैं जैसे एक्जेंपल है वेयर डू यू लिव कोश्चन के लिए यूज करते हैं वेयर मतलब कहां वेयर डू यू लिव तुम कहां रहते हो एक और एक और एक्जेंपल करेंगे इसका वेयर यू लिव तुम्हारा वट को भी कोश्चन के लिए यूज करते हैं तो अन्द में क्या लगाएंगे कोश्चन मार्क अन्द में करते हैं